पहले हमने बात किया था।
सब्सक्राइब कीजिए diamondstudy चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है Sahil शेख, आप देख रहे हैं diamondstudy चैनल। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया। दोस्तों महाराष्ट्र कॉलेज का शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे तीन दिन के लिए जो है वो CorelDRAW के लेक्चर्स लेने की परमिशन दी है और एग्ज़ाम ये तीन दिन के लेक्चर्स के बाद मैं एक एग्ज़ाम लूँगा, एक टेस्ट लूँगा, जो इसमें पास होगा हम उस उन्हें जो है वो ई सर्टिफिकेट देंगे। तो दोस्तों ज़्यादा बात ना करते हुए हम अपना लेक्चर जो है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आते हैं गूगल क्रोम या ओपेरा मिनी या सफारी, जो भी आप यूज़ करते हैं वो आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक सिंपल एक वर्ड टाइप करना है, यहाँ पे एक वर्ड टाइप करना है CorelDRAW। जैसे मैं CorelDRAW पे क्लिक करता हूँ तो CorelDRAW फ्री डाउनलोड, यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे जो है ये CorelDRAW ने पंद्रह दिन के लिए जो है ये ट्रायल वर्जन दिया है, आप इसे डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि कई लोग जो है इसे क्रैक वर्जन यूज़ करते हैं। आप क्रैक वर्जन किसे कहेंगे? क्रैक वर्जन इसे कहेंगे मेरे लफ्ज़ में चोरी करना। Software को किसी एक शख्स, एक बंदे ने वो चोरी कर लेता है, उसके सीरियल की निकाल लेता है और वो जो है अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर देता है और वो Software के साथ और अपने सीरियल की के साथ। तो कई लोग जो है इसे डाउनलोड करते हैं, इसे इंस्टॉल करते हैं और इसे क्रैक Software जो है वो यूज़ करते हैं। दोस्तों अगर आपका बिजनेस है, आप कमाते हैं या फिर आप इससे बिज़नेस या फिर इससे कोई और चीज़ पे इस्तेमाल कर रहे हैं, तो दोस्तों मैं आपको कहूँगा कि किसी की मेहनत है, किसी ने बड़ी मेहनत से CorelDRAW का Software बनाया है तो उसको आप परचेज़ कीजिए, आप ख़रीदिए। आप ख़रीदने के बाद जो है वो, वो जो है आप अपना काम में उसे इस्तेमाल कीजिए। और जिनको पंद्रह दिन के लिए जो ट्रायल वर्जन चाहिए वो यहाँ से आप डाउनलोड करके ले सकते हैं। और काफ़ी सारी वेबसाइट है, गेट इनटू पीसी वगैरह वगैरह, आप वहाँ से भी जो है इसे डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। अगर गेट इनटू पीसी की बात आती है तो मैं वो, वो भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पे हम जाएंगे, नेक्स्ट पेज ओपन कर लेता हूँ, गेट इनटू पीसी। जैसे गेट इनटू पीसी पे जाता हूँ, यहाँ पे टाइप करना है CorelDRAW, CorelDRAW, यहाँ पे CorelDRAW graphic suite 2020 free download. तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है इंस्टॉलेशन किस तरीके से किया जाता है, यहाँ पे जब आप नीचे आएंगे तो ये आपको इंस्टॉल करना भी सिखा देंगे और ये Software पूरा डाउनलोड करना भी सिखा देंगे, ये कैसे डाउनलोड करना है और किस तरह से इंस्टॉल करना है। यहाँ पे आप जब क्लिक करेंगे तो आपके, आपको जो है वो इस वीडियो में पूरा मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले बात आती है कि CorelDRAW क्या है। CorelDRAW जो Software है, हम सब सुनते आ रहे हैं कि विजिटिंग कार्ड बनता है, बिल्कुल विजिटिंग कार्ड बनता है, बैनर बनते हैं, बुक का कवर बनता है। जैसे यहाँ पे देखो फॉर एग्जांपल CorelDRAW का जिस तरह से लुक दिया गया है, ये भी शायद CorelDRAW से बना हो। और बैनर, पैम्पलेट, विजिटिंग कार्ड, कई सारी डिज़ाइन जो है वो CorelDRAW से जो है वो बनाई जाती है। CorelDRAW वेबसाइट के लिए बहुत काम आता है। कोई अगर इंसान वेबसाइट का काम करता है तो उसको CorelDRAW कंपलसरी। हाँ, CorelDRAW के मुकाबले में एक इलस्ट्रेटर भी है, लेकिन यहाँ पर बात इलस्ट्रेटर की नहीं हो रही है, CorelDRAW की बात हो रही है। और CorelDRAW जो है वो इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, जहाँ तक मेरा मानना है और जहाँ तक मैंने लोगों को पढ़ाया है। तो दोस्तों, सबसे पहले जो है हम इसके देखेंगे कि क्या-क्या फंक्शन है, क्या-क्या फीचर्स है। हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि ये तीन दिन का लेक्चर मुझे लेने के लिए कहा गया है। अगर हाँ तो दोस्तों, जो हम CorelDRAW का Software ओपन करते हैं तो कुछ इस तरीके का जो है वो लुक हमें बनकर आता है। तो इस लुक को क्या बोलते हैं, इनके क्या-क्या नाम है, मैं आपको थोड़ा-थोड़ा बताऊंगा। और इसके साथ ही साथ जब मैं आपको डिज़ाइन बताऊंगा बनाकर, तो उस डिज़ाइन के साथ आपको पता चल जाएगा कि उस डिज़ाइन का क्या यूज़ है। क्योंकि इस पर ज़्यादा बात करना, ज़्यादा इंस्ट्रक्शन देना, एक थ्योरी टाइप पढ़ाना, ये CorelDRAW की लाइन में मेरे हिसाब से नहीं है। क्योंकि CorelDRAW की लाइन में जब तक मैं आपको प्रैक्टिकल बताते रहूँगा, उस प्रैक्टिकल के साथ जब आपको मैं कराते रहूँगा तो आपको बहुत बेहतरीन से बेहतरीन तरीके से जो है वो समझ में आएगा। तो ये जो ऊपर का जो है, ये जो ब्लू बॉक्स बना है, जिसको आप देख रहे हैं जहाँ पे लिखा है CorelDRAW लेवल, इसको बोलते हैं टाइटल बार। और उसके जो नीचे जिसको बोलते हैं हम file, edit, view, layout, arrange, effects, इसको जो है बोलते हैं मेन्यू बार। और जो है ये लेटर्स, ये जो हमको विथ और हाइट जो इंचेस देता है, जो यूनिट्स देता है, तो इसे जो हम कहते हैं प्रॉपर्टी बार। और ये जो है ना, ये टूल्स बार है, इसे हम क्या कहते हैं, टूल्स बार। और ये जो है इसे, ये रूरल जो है ना, इसे कहते हैं, मतलब ये क्या गाइड करता है, जैसे कि आपको कितनी साइज़ लेना है, कैसा लेना है, कैसा एडजस्टमेंट करना है, ये थोड़ा बहुत उसमें काम भी आता है। और इसे क्या कहते हैं, टूल बॉक्स, ठीक है। ये जो है ना, ये टूल बॉक्स है, ठीक है। और ये ड्राइंग, इसे ड्राइंग विंडोज़ कहेंगे, जो वाइट कलर की है, और ये ड्राइंग पेज बोलेंगे इसको। तो इसे इमेज को जो है आप स्क्रीनशॉट ले ले और इसे घड़ी-घड़ी पढ़ना और घड़ी-घड़ी देखना, ये बहुत काम की चीज़ है। यही बस इतना ही काम है इसके अंदर, और ज़्यादा नहीं है। और नीचे जब हम आते हैं तो नेगेटिव सॉरी डॉक्यूमेंट नेविगेटर जो है ये है, ये page one, page two, page three आपको कितना चाहिए। फिर ये स्टेटस बार है नीचे, और ये कलर पैलेट ये दिया हुआ है और ये नेविगेटर। दोस्तों ये मैंने आपको जो है ना CorelDRAW लेवल या CorelDRAW 12 जो पुराने होते थे, पुराने जो Software होते थे, ये उसका जो नाम लेके मैं आपको वहाँ से बता रहा हूँ कि ये किस तरीके से अभी बहुत सारा अपडेट हुआ है। तो जब हम इसकी डिज़ाइन करेंगे तो डिज़ाइन करते करते आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके की डिज़ाइन होती है इसके अंदर और कैसी डिज़ाइन होती है। तो ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम जो है वो CorelDRAW का Software जो है वो ओपन करते हैं। ये इस तरीके का जो है वो CorelDRAW का जो है पेज जो है वो ओपन हो गया। ठीक है, हम इसे ज़्यादा गहराई लैंग्वेज में नहीं जानेंगे, हम इजी इजी वर्ड में जो है इसे जानेंगे कि क्या है। तो सबसे पहले मैं क्लिक करूँगा न्यू डॉक्यूमेंट पे। अब जब मैं न्यू डॉक्यूमेंट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आया नेम। तो जो आप फाइल बना रहे हो उस फाइल का नाम, जिस फाइल पे आप वर्क करेंगे उस फाइल का नाम क्या रखना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे रख देता हूँ diamondstudy. फिर और जो नीचे है इसको ऐसे ही रहने देंगे, और ये कितने पेजेस इसको भी ऐसे ही रहने देंगे। सी एम वाई के हो, क्या होता है, आर जी बी क्या होता है। देखो सी एम वाई के जो होता है, जैसे कि अगर आप कोई भी चीज़ प्रिंट निकालते हैं किसी भी चीज़ का, फॉर एग्जांपल मैं अगर बैनर की डिज़ाइन करता हूँ और बैनर की डिज़ाइन करने के बाद मैं उसे प्रिंट करता हूँ तो जो भी डॉक्यूमेंट या जो भी मुझे फ़ाइल बनाना होगा तो वो सी एम वाई के पे बनाना होगा। और R G B, R G B ये है, जैसा कि मैं कोई भी डिज़ाइन बनाता हूँ और वो खाली डिस्प्ले या फिर मोबाइल या फिर कंप्यूटर पे खाली शो करना है तो वो मैं इस पर क्लिक करके ही जो है वो डिज़ाइन बनाऊंगा। फॉर एग्जांपल मैं आर जी बी पे रखता हूँ और ओके करता हूँ और कोई एक बैनर बनाता हूँ, और बैनर बनाने के बाद जब मैं उस बैनर को प्रिंट आउट करूँगा तो उस बैनर का कलर एकदम अलग हो जाएगा जो मैंने यहाँ पे कलर डाला हो। तो इस वजह से जो है मुझे जो मोड है वो अगर प्रिंट आउट करना है तो सी एम वाई के में रखना है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसकी सारी चीज़ क्या होती है, वो धीरे धीरे जाने के थोड़ा सा सब्र करो। और यहाँ पे जो है काफ़ी सारी साइज़ दी गई है, जिसमें A four size, A three size, वो आपको बताए, बताएंगे कि कौन कौन सी साइज़ जो वहाँ पे दी गई है। और यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड और एक लैंडस्केप मोड जो है वो यहाँ पे दिया हुआ है। और रेजुलेशन जो है आपको इसको ऐसी रहने देंगे, मिलीमीटर में चाहिए, इंचेस में चाहिए, पॉइंट्स में चाहिए, इसे ऐसी छोड़ देंगे, हम सिंपल इसे ओके करेंगे। क्यों क्या वो जितनी भी सारी चीज़ है उसको मैं बाद में भी थोड़ा बहुत, जैसा कि फॉर एग्जांपल ए थ्री था, अब मैं ए फाइव भी चेंज कर सकता हूँ, अब ए, ए फाइव कर लेते चलो चेंज, तो वो थोड़ा बहुत बाद में भी हम चेंज कर सकते हैं। सब मिलीमीटर्स था, एम एम था, उसको मैं पिक्सल में कर लूँगा या फिर उसको मैं यार्ड में या फिर माइल्स में या फिर मीटर्स में या फिर किलोमीटर्स में या फिर इंच में, जो भी है मुझे मैं बाद में चेंज कर सकता हूँ। तो इसमें मैं एम एम यानी मिलीमीटर में ही इसे मैं रखता हूँ। तो सिंपल अब यहाँ पर आना है। तो मैंने आपको तो नाम ये सारी चीज़ों के बता दिए थे, मैं दोबारा रिपीट इसे नहीं करूँगा। दोस्तों अब मुझे करना क्या है, इसे मैं ले लेता हूँ ए फोर में। ए फोर में इसे लेने के बाद अब जो है यहाँ पर मैं देखता हूँ कि काफ़ी सारी चीज़ यहाँ पे दी गई है। तो यहाँ पे जब मैं इससे आता हूँ तो यहाँ पर जब मैं अपने माउस का एरो लाता हूँ तो वो खुद ही बताता है ये पिक टूल है, सेलेक्ट पोजीशंस और ट्रांसफॉर्म ऑब्जेक्ट्स। वो खुद ही जब हम लेके आएंगे तो वो खुद ही बताएगा। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, आप एक सिंपल एक ब्लैंक बुक निकालिए या फिर कुछ पेज निकालिए, उस पर ये जो है ना ये एरो का इस तरह से डिज़ाइन बनाए और इसका नाम लिख ले, ताकि ये सारे नाम आपको बहुत काम आने वाले और ये सारे नाम से पता चलेगा इसकी शॉर्टकट की क्या है, इसे क्या करना है, इसे कैसा होता है, ये सारी चीज़ आपको पता चलेगी। तो सिंपल अब मैं आपको एक चीज़, एक इसमें ट्रिक बताता हूँ। आप जैसे ही एफ सिक्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है ना आपको एक रेक्टेंगल बन के आ जाएगा। क्यों? क्योंकि जो इसका जो शॉर्टकट की जो दी गई है वो एफ सिक्स दी गई है। अब मैं यहाँ पे जो है इसे इस तरह से ड्रैग कर लेता हूँ। इस तरह से ड्रैग करने के बाद इस पर क्लिक कर लूँगा क्लिक, और ये जो है ना अंदर का सेंटर, इसे मैं माउस से पकड़ के नीचे कोने के साइड लेके आऊँगा और इसे थोड़ा सा मैं हिलाऊँगा, मूव करूँगा और अपनी जो माउस की जो राइट क्लिक है, क्योंकि मैंने लेफ्ट क्लिक जो है वो दबा के रखी है और उसे दबा के रखने के बाद वहाँ पे थोड़ा सा मूव किया है और फिर डायरेक्ट राइट राइट क्लिक करूँगा तो ये इस तरीके का आ जाएगा। अब मैं अपने कंप्यूटर पे शॉर्टकट की जो इसका यूज़ करूँगा, इसे जो है मैं पूरा राउंड बना दूंगा। तो आप अपने कीबोर्ड पे देखिए गौर से, कंट्रोल प्लस डी यानी कंट्रोल दबा के रखना है और फिर आपको जो है वो डी प्रेस करना है। तो ये ऑटोमेटिकली इस तरीके की जो है आपके सामने ये डिज़ाइन बनेगी। ठीक है, मैं एक और आपको एक एग्जांपल बताता हूँ कि फॉर एग्जांपल मैंने ये इस तरीके का लिया, इस पर क्लिक किया, इसे नीचे लाया और माउस की लेफ्ट की से मूव करके बाजू में लेके गया, राइट क्लिक किया, फिर कंट्रोल आर प्रेस किया। कंट्रोल आर प्रेस से भी होता है। ठीक है, ये इस तरीके का डिज़ाइन आपकी जो है वो बनकर आ गई। आपको कलर चेंज करना है तो आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं। अब देखो ये कलर पैलेट है, ठीक है। फॉर एग्जांपल इसको ऐसा समझो कि ये कलर है, बहुत सारे यहाँ पे कलर दिए हुए हैं। यहाँ पे जो है ना हम इसे पैलेट्स को ऐसा माउस से पकड़ के बाहर भी ला सकते हैं और यहाँ से जो है हम पैलेट्स को जो है ऐसा पकड़कर अंदर भी डाल सकते हैं। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल मैं पैलेट को जो है पकड़ के ऐसा बाहर ला लेता हूँ। बाहर लाने के बाद यहाँ पे बहुत सारे कलर दिए गए। अगर फॉर एग्जांपल मैं ये पूरे डिज़ाइन को ऐसा इस तरह से माउस से सेलेक्ट किया, माउस से सेलेक्ट करने के बाद अगर मैं लेफ्ट क्लिक दबाता हूँ तो कलर जो है उसके अंदर फील होगा। कलर का फील होगा उसके अंदर।
अगर मैं राइट क्लिक दबाता हूँ तो जो बॉर्डर है, जो लाइन है, जो सिर्फ ब्लैक ब्लैक लाइन है, वो राइट क्लिक से जो है वो कलर चेंज होती है। ठीक है, ये देखिए, तो वो हम जो है काफ़ी सारी डिज़ाइन जो है हम इस पे बना सकते हैं। ठीक है, अभी हमने जो है वो एक चीज़ बना ली है, तो समझिए ये मेरा एक पार्ट वन यानी छोटा सा हिस्सा हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसके कुछ और फंक्शन जानने के। तो अब मुझे क्या करना है, गूगल क्रोम या इंटरनेट या सफारी जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हैं उसे ओपन कर लीजिए। अब ये वहाँ पे आपको टाइप करना है गूगल डॉट कॉम। अब मेरा बचपन का जो है वो कार्टून था टॉम एंड जेरी, मैं वहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, इंटर कर लेता हूँ। अब इमेजेस पे जाता हूँ, यहाँ पे बहुत सारी इमेजेस दिए गए, मैं कोई भी एक इमेज को सेलेक्ट कर लूँगा। ये इमेज जो है मैं सेव कर लेता हूँ और मैं डेस्कटॉप पे यहाँ पे सेव पे क्लिक करूँगा, ये डेस्कटॉप पे डाउनलोड हो गया। इसे मैं कर लेता हूँ क्लोज़। अब मुझे क्या करना है, फाइल में जाना है। फाइल में जाने के बाद इंपोर्ट, इंपोर्ट करना है। कोई भी चीज़ इमेजेस वगैरह लाने के लिए आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना होगा। यहाँ पर डेस्कटॉप पे आना है, नीचे आना है, यहाँ पे जो आपकी जो इमेज है इसे यहाँ पे इंपोर्ट करना है। ये इस तरीके का आपको बन के आएगा। आप अपने माउस के left click, left, left click जो है उससे क्लिक करके इसे जितना बड़ा ड्रैग कर सकते हैं आप इसे ड्रैग कर लीजिए। अब मुझे करना क्या है, फॉर एग्जांपल अब ये टॉम एंड जेरी है, मेरा फेवरेट कार्टून है, लेकिन मेरे को कुछ इसमें चेंजेस करना है इनकी आँख में या फिर इनके मुंह में या फिर कान में, या फिर कोई आपका पुराना लोगो है या फिर आपके पुराने कोई ऐसे लोगो रखे हुए हैं जिसको आपको चेंज करके उसमें एडिट करना है, उसको अपडेट करना है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि मेरा diamond study का जो लोगो है जो आप चैनल पे देख रहे हैं, ये लोगो मैंने एक टाइम पर बनाया था मेरे किसी दोस्त ने। अब वो बनाया था, फिर बनाने के बाद फिर कंप्यूटर से भी डिलीट हो गया, मैंने उसे बराबर ध्यान नहीं दिया, लेकिन अब मुझे उसका ज़्यादा काम आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, अपने लोगो इधर रखूँगा और यहाँ पर रखने के बाद इस पर राइट क्लिक करूँगा। ठीक है, राइट क्लिक करूंगा जिस तरीके से मैं टॉम एंड जेरी पे कर रहा हूँ। तो टॉम एंड जेरी पे हम यहाँ पे आते हैं, राइट क्लिक करते हैं, फिर यहाँ पे आते हैं आउटलाइन ट्रेस। अब लाइन आर्ट, अब लाइन आर्ट क्या है ये आपको समझ में आ जाएगा जब मैं इस पर क्लिक किया तो। ये देखो, ठीक है, यहाँ पे जैसे मैं इसे ओके करूँगा, ठीक है, ये ओके करने के बाद ये लाइन आर्ट जो है ये मैं निकाल के बाजू में रख दिया। अब ये लाइन आर्ट क्या हुआ मालूम दोस्तों, ये जितने भी ये इसकी जो बॉर्डर्स बने थे, ये जिस तरीके के कलर बने थे, ये ये लाइन आर्ट में बनकर आ गए। ठीक है, अब अगर मैं ये माउस को जो है जूम करता हूँ तो देखो ब्लर हो रहा है, ये जो चूहा है आपके सामने तो इसे ब्लर हो रहा है, लेकिन जब मैं इसे जूम करूँगा तो ये ब्लर नहीं होगा, ये बताएगा लाइन आर्ट, क्योंकि इसने खुद डिज़ाइन की है अभी के अभी। अब मुझे करना क्या है, इसे जो है मैं डिलीट कर देता हूँ और ये जो है इस पर राइट क्लिक करूँगा, ये पूरा ग्रुप में इसे मैं कर लूँगा अनग्रुप ऑल। तो ये अनग्रुप ऑल हो गया। अब मैं इसे इसकी आँख पे क्लिक करता हूँ और इसे ग्रीन कर देता हूँ, येलो कर देता हूँ, या फिर ग्रीन कर देता हूँ, या फिर ब्लू कर देता हूँ। तो दोस्तों इसी तरीके से जो है ना हम कोई भी लोगो, कोई भी इमेज जो हमारी है और उसे हम भूल चुके हैं और यहाँ पर लाकर उसे जो है आपको लाइन आर्ट में या फिर उसमें कन्वर्ट करना है या फिर लोगो है आपके पास और लोगो में एडिट करना है तो आप एडिट नहीं कर सकते, ठीक है। तो आप इमेज में एडिट नहीं कर सकते, लेकिन इमेज को CorelDRAW में लाकर उसको इस तरह से लाइन आर्ट में कन्वर्ट करके आप जो है उसमें एडिट और काम कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसे डिलीट करता हूँ, इसका कई सारा यूज़ होता है, लेकिन आपको मैं ये जो तीन दिन का लेक्चर है और ये बेसिक है, यहाँ पे आना है फाइल में, फाइल में आने के बाद वापस इंपोर्ट में आना है, वापस इंपोर्ट में आने के बाद वही जो है इमेज जो है मैं लेके आ जाता हूँ। यहाँ पर मैंने जो है ये इमेज ला लिया। अब लाइन आउट क्विक ये आउटलाइन ट्रेस पे मैं गया, लाइन आर्ट पे देखा आपने, लोगो पे भी देख लो, सेम उसी तरह से ओगो ओके करा मैंने लोगो पे, ये बिफोर है, ठीक है, ये बिफोर आपको है, ऐसा यहाँ पे कुछ प्रोसेस चलेगा, ये आ गया। अब देखो थोड़ा सा चेंजेस में, कलर में चेंजेस में फ़र्क हुआ। तो यहाँ पे जो है ना आप इसका यूज़ करो। तो एक चीज़ मैंने आपको बता दिया, दूसरी चीज़ भी मैंने आपको बता दिया, जैसा मैं राइट क्लिक करके मैंने आपको बताया आ, ये क्या होता है, आ, लाइन आर्ट, तो लोगो, ये आप करो सब हाई क्वालिटी लो क्वालिटी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर कुछ भी नहीं समझ में आता है तो मुझे आप ईमेल कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी है diamond education four U dot ninety eight at the rate Gmail dot com, ठीक है दोस्तों। और ये क्विक ट्रेस है जो आपको इमरजेंसी में अगर आपको करना है ना, तो ये क्विक ट्रेस पे मैं क्लिक करा, वो खुद ही खुद प्रोसेस ले लेगा। ये आपको इस तरीके का दे दिया। आप इसे जो है अनग्रुप करके जैसा आपको चेंज करना है आप इसको चेंज कर सकते हैं, जैसा आपको करना है उसमें आप वर्क और काम कर सकते हैं। लेकिन आप इमेज में कोई भी इमेज वगैरह में कलर भी नहीं दे सकते, ना आप इसको हटा सकते, ना इसको आप यहाँ पे अनग्रुप कर सकते हैं। इसको आपको इसी तरह इसी तरीके से जो है वो क्विक ट्रेस वगैरह करके हटा के कलर देना होगा। तो दोस्तों ये हो गया पार्ट टू। अब क्या करना है दोस्तों, इसे जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं हम, अब कर लेंगे डिलीट। दोस्तों आपको इसे कंप्यूटर पे बार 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 ट्राई करना है। अगर आप इसे ट्राई नहीं करेंगे तो आप नहीं सीख पाएंगे। तो दोस्तों अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक ले लेता हूँ सर्कल और इसका शॉर्टकट की है एफ सेवन, ठीक है। इस पर कर लूँगा मैं क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद हम डायरेक्ट जो है वो यहाँ से यूज़ करेंगे, कीबोर्ड का इस्तेमाल नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल ऊपर मैं रखता हूँ 80 इंटर और नीचे भी कर लेता हूँ 80, तो ये जो है वो अच्छे से गोल हो गया। हम कंट्रोल शॉर्टकट की थोड़ा सा हम बाद में देखेंगे, क्योंकि हमेशा शॉर्टकट चलना जो है वो नुकसानदेह भी होता है। तो यहाँ पे जो है हम क्या करना है, अभी इसे थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं हम, ठीक है। अब यहाँ पे हम नीचे देख रहे हैं मेरे डेस्कटॉप पे, यहाँ पे CorelDRAW सॉरी क्रोम का, गूगल क्रोम जो है उसका जो है हमें लोगो बनाना है। तो मैं अभी क्या करता हूँ, इसका लोगो आपको बना के दिखाता हूँ। इसे मैंने इस तरीके से रखा है। अब मैं इसे कोई कलर दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल उसका जो है ब्लू है, ये मैं ये वाला ब्लू ले लेता हूँ इस तरीके से। और अब क्या करना है, इसे इस तरीके से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद शिफ्ट दबाना है। शिफ्ट क्या करना है, क्लिक करना है। कौन सा क्लिक, लेफ्ट माउस, जो माउस है आपका, माउस से आपको लेफ्ट फिंगर से क्लिक करके इसे थोड़ा सा ऐसा बड़ा करना है, यानी खींचना है, और शिफ्ट का बटन जो है वो प्रेस करके रखना है, ठीक है। और यहाँ पे जो है जैसे आप यहाँ तक आएंगे तो राइट क्लिक कर देना है, माउस की राइट क्लिक, तो ये इस तरीके का हो जाएगा। अब मैं क्या करूँगा, ये जो है यहाँ पर जाने के बाद आ, राइट क्लिक कर दूंगा तो उसके अंदर का जो है कलर हट जाएगा। तो ये इस तरीके का जो है ये बन गया। अब मुझे क्या करना है, इसे एक थोड़ा सा और बड़ा कर लेना है, शिफ्ट दबाना है, माउस की लेफ्ट की दबाना है और लेफ्ट की से माउस को जो है वो थोड़ा सा सरकाना यानी मूव करना है और यहाँ तक इसे लाना है। यहाँ तक लाने के बाद जो है इसे राइट क्लिक कर देना है, ठीक है, ठीक है। ये आ, मैं आपको इसको प्रॉपर डिज़ाइन जो है वो करके नहीं बता रहा, मैं आपको एक समझाने के लिए बता रहा हूँ। इसे आप समझिए, अगर आप समझ जाएंगे तो हम इसमें और प्रॉपर डिज़ाइन और आगे भी जब हम करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो दोस्तों अब जो है मैं कुछ यहाँ से निकाल के, अब देखो मैंने आपको पिक टूल का बताया, फिर मैंने यहाँ पर आपको जो है वो रेक्टेंगल का, फिर ये जो है सर्कल का बताया। इसी तरीके से हम थोड़ा थोड़ा यूज़ करके सब चीज़ के बारे में जाने कि वो काम क्या करता है, ठीक है। तो अब मुझे करना क्या है, यहाँ पे 2.9 जो है यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद 2.9 को यहाँ से माउस से पकड़ के यानी ड्रैग करके मैं ये कॉर्नर से वो कॉर्नर तक लेकर आऊँगा। ठीक है दोस्तों, ये कर दिया मैंने। और फिर ये जो है ये ये कोने से ये कोने तक लाना है। ठीक है, फिर ये कोने से ये कोने तक हमें लाना है। ठीक है, आपकी शुरुआत है, मैं आपके हिसाब से ही बता रहा हूँ, आप इसमें ज़्यादा गौर ना करें और ज़्यादा डिज़ाइन पे फोकस ना करें। इसी तरीके से आप जो है इसे करते करते रहिए। अब मुझे क्या करना है, इस ये जो लाइन है ये लाइन को थोड़ा सा ऐसा उठाना है। ठीक है, थोड़ा सा इस लाइन को हमें जो है वो उठाना है। तो इस लाइन पे मैं कर लूँगा क्लिक। इस लाइन पे क्लिक करने के बाद शेप टूल, यहाँ पे आया मैं शेप टूल F10 press करूँगा तभी भी ये आ जाएगा। इसे ऐसा करना है, इसे हल्का सा हम यहाँ से उठा के यहाँ पे रख सकते हैं। और इसे जब हमें मूव करना हो तो इसे क्लिक करके यहाँ पर आएंगे हम कन्वर्ट टू कर्व। जैसे हम कन्वर्ट टू कर्व करेंगे तो यहाँ पे आपको एक एरो बन के आ जाएगा। वो एरो से आप नीचे इस तरीके से ऊपर आप कर सकते हैं, आपको जैसा चाहे वो कर सकते हैं। लेकिन मेरे को आपको शेप टूल के बारे में बताना था, इसलिए मैं, मैं उसका जो है यहाँ पे यूज़ किया। आप कर लेंगे अपने कीबोर्ड से control Z, control Z, control Z, ये इस तरीके का आपको आ, सामने आ जाएगा। अब हल्का से करना क्या है, आपको इसको उठा के ऐसा रख लेना है। ठीक है, बस। और आपको लगे कि आपको कहीं आपने गलत किया है या फिर छोटा बड़ा किया है तो आप बराबर उठा के रख सकते हैं। ठीक है, और जो माउस का जो स्क्रॉल होता है, जिसे हम स्क्रॉल एक ऐसा गोल बटन दिया हुआ होता है ना, तो उसे जब हम आगे करेंगे तो इस तरीके का ये जूम होगा और पीछे करेगा तो ये जूम आउट होगा। और भी कुछ इसमें कीवर्ड है जूम इन के और जूम आउट के, वो हम बाद में भी देखेंगे, थोड़ा थोड़ा करके देखेंगे। ठीक है, तो इस पर मैं क्लिक कर लूँगा और जैसा मुझे एडजस्ट चाहिए मैं उसे ऐसे एडजस्ट कर लूँगा। अब मुझे करना क्या है, ठीक है, अब मुझे यहाँ पर करना है, यहाँ पे एक आता है इंटरेक्टिव फील्ड टूल्स। ठीक है, अब यहाँ पे एक प्लस का ऑप्शन है। ठीक है, जब मैं प्लस का ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आ, जो जो राइट क्लिक है तो वो सारी चीज़ जो है हमें बाहर दी गई है। अभी फॉर एग्जांपल इंटरेक्टिव जो ये बताया था मैंने, इस पर मैं क्लिक हटा देता हूँ तो वो यहाँ से हट जाएगा। तो आपके अगर डेस्कटॉप पे यहाँ पर टूल बॉक्स पे अगर शो नहीं कर रहा तो आप प्लस में जाकर ये जो है इस पर चेक बॉक्स पे क्लिक करके राइट क्लिक करके उसे बाहर लेके आइए। तो अब मुझे यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पे मैं देखूंगा कि कौन कौन सी चीज़ कितनी सारी चीज़ दी गई है। देखो पिक टूल में पिक है, फिर फ्री हैंड पिक है, इतनी सारी चीज़ गई, एक एक चीज़ में कितनी सारी चीज़ दी गई है। एफ टेन जो है वो शेप का मैंने आपको बताया था, उसके अंदर इतनी सारी चीज़ गई है, इरेजर वगैरह सारी चीज़ आपको जो है वो इसमें देखने को मिल जाएगी। अब मेरे को चाहिए स्मार्ट फील, तो स्मार्ट फील पे जो है वो क्लिक है तो मैं इसे छोड़ देता हूँ।
जब मैं इस पर आऊँगा अपने माउस को लेकर और इस पर से दबा के रखूँगा, कैसा माउस को लेके आया, लेफ़्ट की से इसे दबा के रखूँगा तो ये स्मार्ट फिल यहाँ पे बन के आ जाएगा। स्मार्ट फिल पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ ये जितने में मतलब यहाँ से ये ये एक बॉक्स है, फॉर एग्जांपल ये क्या है, एक छोटा सा बॉक्स है और इस बॉक्स में से कलर यहाँ भी जा सकता है और यहाँ भी जा सकता है। तो मैंने क्या कर दिया, एक सर्कल बनाया। सर्कल बनाने के बाद आपके सामने ये लाइन मार दिया और यहाँ पे भी मैंने लाइन जो है वो मार दिया है। तो जब मैं यहाँ पे क्लिक किया तो इसने कलर फैला, तो यहाँ पे कलर इतना रुक गया, क्योंकि अगर ये लाइन अगर मेरी थोड़ी सी अंदर होती या थोड़ी सी भी अंदर होती तो ये पूरा यहाँ पे भी कलर भर जाता। तो वो भी आपको मैं करके बता देता हूँ। हम कर लेते कंट्रोल जेड, ठीक है। अब ये जो लाइन है, हम इस लाइन को शेप टूल की मदद से कर लेंगे थोड़ा सा छोटा, ठीक है। या हल्का से भी छोटा होगा, एकदम हल्का सा भी, जो आप बिल्कुल आप भी नहीं देख सकते, तभी भी वो जो है वो पूरा भर देगा। तो अब मुझे यहाँ पे आना है, यहाँ पे जो है स्मार्ट फिल पे क्लिक करना है। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा देखो पूरा भर गया, क्योंकि आपको उसको जो है वो जगह मिल गई वहाँ तक कलर जाने की। तो मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, यहाँ पे जो है वो स्मार्ट फिल लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। ये इस तरीके का मैंने क्लिक कर लिया है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे कौन सा कलर है, रेड, तो मैं यहाँ पे रेड कलर जो है वो कर दूंगा। और यहाँ पे कौन सा कलर है, यहाँ पे कलर है येलो, तो जो है मैं येलो कलर ले लिया। अब यहाँ पे कौन सा कलर है, ग्रीन, तो यहाँ पे जो है मैंने ये ग्रीन जो है कलर ले लिया। अब दोस्तों बात आती है थोड़ी इसके अंदर लुक और डिज़ाइन की। तो आप क्या कीजिए, शेप टूल पे लीजिए। शेप टूल पे क्लिक करने के बाद इसे जो है इस तरीके से उठाना है और आपको जो है वो एडजस्ट करना है, कैसे आपको एडजस्ट करना है, ठीक है। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, ये आपको जो है इसे एडजस्ट करना होगा कि, कि किस तरीके से आपको एडजस्ट करना है। तो दोस्तों ये मैंने आपको बेसिक बताया है, ये एक्चुअली परफेक्ट डिज़ाइन नहीं है गूगल क्रोम की। आप इसको परफेक्ट बना के मुझे diamond education for you dot ninety eight at the rate Gmail पे भेजें, ताकि आपकी भी प्रैक्टिस होगी और मैं इसके जो है लेक्चर्स जो है बाद में आपको इंशाल्लाह ज़रूर इसके कोई एक ऐसा वीडियो हम प्रैक्टिस के लिए बनाएंगे जिसमें मैं आपको सब एक्चुअली बना बना के जो है वो आपको मैं दिखाऊंगा कि किस तरीके से अच्छा खासा और खूबसूरत इससे भी बेहतर बनाया जा सकता है। अब जैसे मैं इसे जूम करता हूँ तो देखो ये कितना एचडी है, ये ज़रा भी ब्लर वगैरह नहीं हो रहा। इसकी देखो मैं बताता हूँ, इसकी बॉर्डर पर ये देखो कितना हम जितना जाए वो उतना लेगा, इसकी भी एक लिमिटेशन है, वो एक हद तक रुक जाएगा। तो ये आप यहाँ पे आ गए। अब फॉर एग्जांपल ये पेज जो है इस तरीके का साइट होता है, फिर इस तरीके का साइट होता है, तो ये बहुत सारे साइड बीट होते हैं। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, यहाँ पे आने के बाद टू फीट, टू फीट पे जैसे क्लिक करूँगा तो ये पूरा मुझे फिट आ जाएगा। अगर मेरे को पूरा पेज चाहिए, पूरा पेज बोले तो देखो टू पेज टू पेज जैसा चाहिए। तो टू पेज के लिए मुझे अपने शॉर्टकट की है शिफ्ट दबाना है। शिफ्ट दबाने के बाद F4 जो F1, F2, F3, F4 है वो F4 दबाना है। तो F4 जैसे मैं दबाऊंगा तो ये टू पेज इस तरीके का जो है वो बनकर आ जाएगा। तो ये हो गया दोस्तों पार्ट थ्री। हाँ तो दोस्तों पहले हमने बात किया था रेड ग्रीन ब्लैक, ये तीन कलर क्या होता है। दोस्तों जैसे कि हमें टीवी पे, मोबाइल पे या फिर कोई भी डिजिटल एप्लीकेशन पे या वेबसाइट पे कोई भी हमें इमेजेस या ग्राफिक बना के अपलोड करना होता है तो हम ये मोड पे रखेंगे आर जी बी। हज़ारों पिक्सल जो है वो मर्ज होके वो आपको बड़े अच्छे और बड़े खूबसूरत जो है वो दिखते हैं, तो ये मोड पर रखेंगे। अगर आपको visiting card, banner, wedding card या कोई भी चीज़ ऐसी आपकी डिज़ाइन बनानी है जिसको आपको प्रिंट करना है, आप प्रिंट करने के लिए जो भी चीज़ बनाएंगे उसको आप रखेंगे C M Y K, cyan, magenta, yellow, के का मतलब जो है वो ब्लैक है यहाँ पर। तो जो अगर आपको कोई भी बैनर वगैरह कोई भी डिज़ाइन बनाकर अगर प्रिंट आउट करना है, प्रिंट आउट के लिए उसको आपको बाहर निकालने के लिए या फिर किसी दुकानदार को देके आप प्रिंट आउट कराना चाहते हैं तो वो सी एम वाई के मोड में रख के वो डिज़ाइन बनाए गए। अगर आपको प्रिंट आउट नहीं निकालना है, अगर आपको मोबाइल या फिर कोई टीवी या फिर कोई एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट या खाली ऐसा डिजिटल चीज़ के लिए यूज़ करना है जिसको आपको प्रिंट आउट नहीं निकालना है, तो वो आप आर जी बी मोड में रखेंगे। तो आर आर जी बी मोड और सी एम वाई के मोड जो है वो मैं आपको वापस से बता देता हूँ, आपको कहाँ मिलेगा। जब आप इसे न्यू पेज या जब आप यहाँ से ओपन करके न्यू पे आएंगे तो यहाँ पे primary colour mode C M Y K और आर जी बी। अगर मुझे बैनर वगैरह प्रिंट वगैरह करना होगा तो मैं सी एम वाई के में रखूँगा, अगर मुझे खाली डिजिटल वगैरह का यूज़ करना होगा तो आर जी बी पे रखूँगा। दोस्तों ये बात याद रखना, कभी भी आप अगर न्यू पेज लेंगे, क्या लेंगे, न्यू पेज, तो पेज की जो साइज़ है ना वो लेटर होती है। कौन सी साइज़ होती है, लेटर। बाय डिफ़ॉल्ट जो CorelDRAW की जो पेज की साइज़ क्या रहेगी, लेटर। तो यही आपको याद रखना है। जब इसका जब मैं एंड में क्वेश्चन आंसर जब इसका लूँगा तो उसमें शायद मैं ये वाला क्वेश्चन भी पूछ सकता हूँ, ठीक है, ओके। हाँ तो दोस्तों अभी मुझे क्या करना है, इसे कर लेना है डिलीट। इसे डिलीट करने के बाद आप जो है गूगल से या कोई भी इंटरनेट वगैरह से या फिर आपकी कोई भी इमेजेस वगैरह हो तो वो आप ये डेस्कटॉप पे लेके आइए। मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ। जैसा कि मैं पिक्चर्स में आता हूँ, ये जो है गैलेक्सी की जो है मैं नेट से पिक्चर डाउनलोड किया हूँ। ये पिक्चर मैं यहाँ पर जो है इस तरह से ड्रैग करके ला लूँगा। अगर यहाँ से ना आ पाए तो आप इंपोर्ट करके भी ला लेना। ऐसे तो यहाँ से भी आ जाएगी, इंपोर्ट के ज़रिए भी आ जाएगी, आप दोनों तरीके से ला सकते हैं। अब दोस्तों करना क्या है, देखो फॉर एग्जांपल ये जो है वो गैलेक्सी का जो है वो इमेज दिया हुआ है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट में सॉरी इफेक्ट में जाना है। इफेक्ट में जाने के बाद अगर मुझे इस इमेज को ब्लर करना है तो ब्लर पे जाना है, तो बहुत सारे ब्लर है, आप ये सारे ब्लर का खुद से यूज़ करेंगे। मैं आपको एक ब्लर जो है बताऊंगा, गॉसियन ब्लर। जैसे ही मैं आता हूँ ये गॉसियन ब्लर पे जो जितना मैं बढ़ाऊंगा वो उतना ब्लर होगा, ये जो है जितना कम करूँगा उतना कम ब्लर होगा। जैसे कि हम अगर कोई भी इमेजेस या कोई भी नाम वगैरह जो अपन लिखते हैं उसके पीछे जो है हमें ब्लर वगैरह करना होता है तो उस तरीके का हम इस पर यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं इसे ऐसी इतना ब्लर करके जो है वो रहने देता हूँ। अब मैं ले लेता हूँ यहाँ पे एक रेक्टेंगल। रेक्टेंगल लेने के बाद यहाँ पे मैं एक नाम ले लेता हूँ Sahil. Sahil मैंने ले लिया। Sahil लेने के बाद दोस्तों अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पे जाना है, टेक्स्ट का काम कर रहा हूँ तो टेक्स्ट के काम के लिए हम टेक्स्ट में जाएंगे, चेंज केस में जाएंगे, इसे अपर केस कर लेना है। अपर केस का मतलब ये जो है वो बड़ा हो जाएगा। आपको ये इमेज लेना है, इमेज लेने के बाद इस तरह से ड्रैग कर लेना है। ये इमेज हो गई आपकी ड्रैग। ड्रैग होने के बाद आपको इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको देखो पावर क्लिप इनसाइड आएगा। क्या आएगा? पावर क्लिप इनसाइड। इस तरह से पावर क्लिप इनसाइड करूंगा और जो आपने बॉक्स बनाया है उस बॉक्स पे क्लिक कर लेना है तो सारी चीज़ें बॉक्स में चले गई। फॉर एग्जांपल फिर मुझे एडिट कुछ करना है तो यहाँ पे ऑप्शन ओपन हो जाएगा, एडिट पे क्लिक करूंगा, इमेज को थोड़ा सा सरका के इस तरफ से ले लूँगा, फिनिश कर दूंगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे ये जो येलो ये जो इस तरीके का ये जो दिख रहा है इसे भी थोड़ा और अंदर लेना है तो अब मैं क्या करूँगा, एक सेकेंड, अब मैं क्या करूँगा, इसे जो है क्लिक करूंगा, एडिट करूंगा और थोड़ा सा इमेज को जो है वो सरका दूंगा। दोस्तों अगर हमको पेज इधर से उधर फिर इधर से उधर कुछ करना हो तो वहाँ पे उस उसको यूज़ करने के लिए जैसा कि मैं यहाँ पे आता हूँ, पेन यानी हैंड मतलब हाथ से हम जब पकड़ के खींचते हैं या फिर साइड करते हैं तो उसको यहाँ पे पेन और यानी आपकी शॉर्टकट की जो हो गई वो एच हो गई। तो जब मैं एच दबाऊंगा, एच दबा के मैं इसे इस तरीके से सरका सकता हूँ, सरका सरका के जितना मुझे यूज़ करना है मैं इसे यूज़ कर लेता हूँ। अगर मुझे इसे जूम करना है माउस के ज़रिए तो लेफ़्ट और राइट क्लिक के बीच में एक स्क्रॉल जो है बटन होता है, अगर आप उसको इस, इस तरह से अगर आप आगे बढ़ाएंगे तो ये जूम होगा और पीछे करेंगे तो ये जो है वो जूम आउट होगा। तो दोस्तों अभी हमें करना क्या है, इसी पे आना है, ये जो है नेम को जो है वो इस पे रख लेना है। नेम को मैंने इस पे रख लिया। अब मुझे जो भी फॉन्ट लेना है यहाँ पे जो है मैं फॉन्ट्स वगैरह ले सकता हूँ। काफ़ी सारे फॉन्ट है, यहाँ पे मुझे जो फॉन्ट को कलर देना है वो फॉन्ट को जो है मैं यहाँ पे कलर दे सकता हूँ। तो ये सारी चीज़ ना इस पे होगी दोस्तों। बस इसमें और एक क्या फ़ायदा अच्छा है, जैसे कि मैंने आपको ये एक चीज़ बताया, ये एक चीज़ बताने के बाद आप यहाँ पे भी अपना नाम वगैरह कोई भी चीज़ आप लिख लीजिए। लिखने के बाद यहाँ पर टेक्स्ट का काम कर रहा हूँ तो टेक्स्ट में आके आप चेंज केस में आके अपर केस में आइए या फिर शिफ्ट दबा के एफ थ्री दबाइए, क्योंकि वो शॉर्टकट की है। तो कैसे दबाएगी, जब मैं इसे ऐसा सेलेक्ट कर लूँगा, ये सेलेक्ट करने के बाद शिफ्ट एफ थ्री दबाऊंगा। शिफ्ट एफ थ्री दबाने के बाद यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं टाइटल केस कर लेता हूँ तो बड़ा वर्ड कैपिटल में रहा और बाकी जो है वो स्मॉल में। तो यहाँ पे कैसा करना है, हमें पहले इसे क्लिक करना है, कंट्रोल ए करके सेलेक्ट करना है। कंट्रोल ए सेलेक्ट करने के बाद शिफ्ट एफ थ्री दबाना है और इसे मुझे अपर केस पे क्लिक कर लेना है। अपर केस पे मैंने क्लिक कर लिया है, इसे कर लेते हैं हम बड़ा, इसको इस तरीके से मैं बड़ा कर लिया हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये जो इमेज थी, इस इमेज को जो है मेरे को ये नाम के अंदर यूज़ करना है, तो मैं किस तरीके से यूज़ करूँगा, इधर जाऊँगा फाइल में, फाइल में जाने के बाद इंपोर्ट पे जाऊँगा, वो पिक्चर्स को मैं लेके आऊँगा इस तरीके से, या तो ड्रैग करके, सॉरी इस तरीके से यहाँ पर जो है वो इंपोर्ट करके ला लूँगा, या फिर पिक्चर्स पे जाऊँगा, यहाँ से इस तरीके से पकड़ के ड्रैग करके ला लूँगा। तो दोनों तरीके से आप जो है इसे ड्रैग करके ला सकते हैं। कोई भी चीज़ इसके अंदर लाने के लिए आपको इंपोर्ट करना होगा, यहाँ से बाहर भेजने के लिए यानी जेपीजी, पीडीएफ वगैरह बनाने के लिए जो है आपको इसमें एक्सपोर्ट करना होगा। तो ये इमेज को मैं कर लेता हूँ इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा। इमेज को बड़ा करने के बाद अब मुझे क्या करना है, इसको जो है राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आएगा ऑर्डर आएगा, ऑर्डर में जाना है। ऑर्डर में जाने के बाद to back of page control plus N दबाना है, तो ये पेज की जो है वो बैक हो जाएगा। ये मैंने डबल लिया था इसलिए इसको एक कर लेते हैं हम डिलीट। इस पर राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद अगर मैं ऑर्डर में जाऊँगा टू फ्रंट पेज तो ये नाम के ऊपर आ जाएगा और नाम मेरा पीछे चल जाएगा। फिर मैं राइट क्लिक करूँगा, ऑर्डर पर जाऊँगा, फिर टू बैक पेज करूँगा तो वो जो है मेरे नाम के पीछे जो है वो जा चुका है। अब इसमें मैं राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद पावर क्लिप इनसाइड पर क्लिक करूँगा और ये जो मेरा नेम है इस पर क्लिक करूँगा तो जो है ये जो कलर है, जो डिज़ाइन है वो मेरे नाम के अंदर जो है वो जा चुका है। अब मुझे करना क्या है, इसे एडजस्टमेंट करना है तो एडिट में जाके फिर मैं इसमें एडजस्टमेंट कर सकता हूँ। तो इसका जो है फ़ायदा है वो इस तरीके से डिज़ाइन देने में आपका ज़्यादातर काम आएगा। दोस्तों ये है बहुत ईजी, लेकिन आपको समझना होगा, आपको सीखना होगा, आपको ये छोटी छोटी चीज़ जो है आपको प्रैक्टिस करनी होगी। जैसा कि मैंने एक Sahil का ऐसा ये नाम बनाया, अब इसमें मैंने कलर किया, अब इसके अंदर आप और डिज़ाइन करते करते रहो तो छोटी छोटी चीज़ चीज़ जो है वो डिज़ाइन करते करते विजिटिंग कार्ड, पैम्पलेट, बड़ी बड़ी डिज़ाइन बनती है। विजिटिंग कार्ड ये सब बनाना कोई हार्ड काम नहीं है, ये आप ऐसे भी बना सकते हैं, खाली दो लाइन लेना है, दो लाइन लेके भी आप ये बना सकते हैं। लेकिन मेरा बताने का मकसद ये है कि आप इस लेक्चर में आए, इस ये वीडियो को देख रहे हो तो आप सभी का शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन आप लोगों का फ़ायदा होना चाहिए। अगर आप लोगों का फ़ायदा ना होता हो और आप लोग यहाँ पर आके खाली टाइम पास कर रहे हो तो फिर मुझे ये सिखा के कोई मज़ा नहीं आने वाला। और दोस्तों ये जो लोग सोच रहे हैं कि हमारे पास CorelDRAW का Software नहीं है, मैंने इससे पहले जो वीडियो में थोड़ा सा बताया कि किस तरीके से उसे डाउनलोड करते हैं, वो वेबसाइट पे आप विजिट करके डाउनलोड करना सीख लीजिए। अगर आपको कोई ऐसी परेशानी है कि आप उस Software को डाउनलोड नहीं कर सकते या आपके पास वो Software नहीं है, या फिर आपको खाली सीखना है CorelDRAW क्या होता है और हैंड्स ऑन नहीं करना है, Software डाउनलोड नहीं करना है, तभी भी आपका मोस्ट वेलकम. आप ये आराम से, आसानी से, खामोशी के साथ ये जो है पूरा वीडियो को लेक्चर देखिए। हम जब एंड में जब इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे, जब मैं उसके अंदर जो है वो आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करूँगा लिंक के ज़रिए, टेलीग्राम के ज़रिए, तो आप जो है उसको पास आउट कीजिए। हम साठ मार्क्स पासिंग रखें, अगर आप उसमें पास हो जाते हैं तो हम जो है महाराष्ट्र कॉलेज की तरफ से जो है वो ई सर्टिफिकेट आप लोगों को देंगे। अब दोस्तों इसमें बात आती है कि कुछ लोगों को रजिस्ट्रेशन की प्रॉब्लम आ रही है, कुछ कोई भी प्रॉब्लम आ रही है वो भूल जाइए। आपने जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कर लिया ठीक है, जिन्होंने नहीं कर पाया या फिर जिनको ऑलरेडी ऑलरेडी जो है वो रजिस्ट्रेशन बता रहा है, ये कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है वो छोड़ दीजिए। आप टेलीग्राम ज्वाइन ग्रुप कर ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर लीजिए, या फिर जो मेरा मोबाइल नंबर आप लोगों के पास आया है उसमें मुझे हाई हेलो भेज दीजिए। कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। जब मैं लास्ट में जब मैं एग्ज़ाम लूँगा, वो एग्ज़ाम में जो लोग बैठेंगे, जो लोग एग्ज़ाम देंगे, तो उसमें आप अपना नाम डालना, जो उसमें पास होगी उनको जो है सर्टिफिकेट मिल जाएगी। तो इतना परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब मुझे मैसेज करके आप पूछोगे घड़ी घड़ी कि मेरा नाम है क्या नहीं, आप देखो कि नाम आया नहीं आया, रजिस्टर में नहीं आया, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत जो है आपको इसमें बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो है इसे सेलेक्ट कर लूँगा। सेलेक्ट करने के बाद इसे कर लेते हैं हम डिलीट। अब यहाँ पे मैं जो है वो एक स्टार जो है वो स्टार इस तरीके से ड्रॉ कर लूँगा। स्टार ड्रॉ करने के बाद दोस्तों ये सारे ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का काम तो ऑब्जेक्ट में होगा, तो ऑब्जेक्ट में मुझे जाना होगा। ऑब्जेक्ट में जाने के बाद यहाँ पे कन्वर्ट टू कर्व क्या है, कन्वर्ट टू कर्व, इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस क्यू, तो इसमें मैं इस तरह से क्लिक कर लूँगा। जब अब अब मैं इस पर क्या काम कर सकता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये इसको कहते हैं शेप टूल। F10 अगर दबाएंगे तो ये शेप टूल आ जाएगा। ये शेप टूल से अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पे प्लस का ऑप्शन करूंगा तो यहाँ पे एक नोड बन के आ जाएगी। तो इसे मैं आड़ा टेढ़ा इस तरीके से कर सकता हूँ। तो यहाँ से अभी मुझे क्या करना है, अंडू करना है, यानी कंट्रोल जेड जैसा था मेरा वो ऐसा हो जाएगा, कंट्रोल जेड यानी इसको जो है अंडू कर लूँगा यहाँ से। तो ये एक चीज़ आपको आ, समझ में आ गई होगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक आ, ले लिया इस तरह से नोड, इसके इसे कहते हैं नोड, ये मैंने ले लिया। अब इस नोड को जो है मुझे डिलीट करना है, तो इस तरीके से मुझे माउस से सेलेक्ट करना है। यहाँ पे माइनस का ऑप्शन है, डिलीट नोड, इस पर इस तरह से सेलेक्ट करना है, ये माइनस, ये जो है आपकी जो है वो नोड जो है वो डिलीट हो जाएगी। तो दोस्तों अब मुझे इसमें करना क्या है, फॉर एग्जांपल अगर मैं ये शेप टूल का इस्तेमाल नहीं करता, कन्वर्ट टू कर्व नहीं करता तो क्या होता, यहाँ पे मैं आता हूँ, एक स्टार आपको बना के दिखाता हूँ। स्टार बनाने के बाद अब मैं शेप टूल का शेप टूल पे क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे जब मैं इस पे क्लिक करूँगा तो देखो ये क्लिक नहीं होगा, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है। जब तक मैं इस ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट टू कर्व नहीं कर्व में नहीं करूँगा तो ये इस तरीके से क्लिक नहीं होने वाला। देखो ये इस तरीके से क्लिक जो है वो नहीं होने वाला। तो खाली जो जितने उसके कर्व के पॉइंट दिए हुए, जितने नोट नोट दिए हुए, उतना ही मैं इसमें कर पाऊँगा। देखो तो यहाँ पे देखो दोस्तों एक नोट में से यहाँ पे क्रिएट हो गई है, मैं इसे माइनस करके डिलीट कर लेता हूँ। अगर आप अपने माउस की लेफ्ट की से डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है वो नोट इस तरीके से आपको जो है वो बनकर आ जाएगी। इसे सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद माइनस पे क्लिक करना जो है वो नोट जो है वो डिलीट हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे प्लस करना है, एक नोट क्लिक क्रिएट कर लेना है या फिर डबल क्लिक करके नोट को बना लेना है। इसको इस तरीके से मैं यहाँ पे उठा के लेके आता हूँ, यहाँ पे मैंने उठा के लेके आ गया। कभी भी CorelDRAW का काम जो है वो जूम में होता है, ये नोट से नोट जो है वो आपको बराबर जितना हो सके टच करने की कोशिश करना है। आप जूम में काम करो तो आपको ये चीज़ समझ में आएगा। जूम में मतलब आपको ज़्यादा जूम जूम की जूम करके जो है वो काम करना है, क्योंकि आपका ये ज़्यादा अच्छे से डिज़ाइन होना चाहिए। अब मैं यहाँ पे दबाऊँगा एच, तो यहाँ पर कलर पैलेट पे आऊँगा और राइट क्लिक दबाऊँगा तो बॉर्डर जो है वो रेड हो जाएगा। राइट क्लिक जो है यहाँ पर अगर मैं कलर पैलेट पे दबाता हूँ ये ऑब्जेक्ट पे सेलेक्ट करके तो जो बॉर्डर का काम करेगा, और इस पे मैं सेलेक्ट करके लेफ्ट क्लिक दबाता हूँ तो ये अंदर के जो कलर चेंज करने का जो है वो काम करेगा। तो यहाँ पे ये क्या है, अगर मुझे अंदर का जो कलर है वो हटाना है जो लेफ्ट क्लिक से आता है तो मैं इस पर क्लिक करके ये जो लाइन बनी इस तरीके से, तो इस लाइन पर जो है मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा, कलर हट जाएगा। और मुझे कोई दूसरा कलर देना है तो मैं दूसरा कलर दे दूंगा। फॉर एग्जांपल मुझे बॉर्डर हटाना है तो बॉर्डर पे यहाँ पे मैंने राइट क्लिक कर लूँगा तो यहाँ पे जो है बॉर्डर भी हट जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये इस तरीके का बन के आ गया। अब मैं इसे कर लेता हूँ ब्लू और यहाँ पे लिख लेता हूँ स्टार प्लस। ये दोस्तों ये सारे लेक्चर जो है वो पूरे बेसिक है, जो एकदम बिगिनर है, जो एकदम स्टार्ट से आए, जिनको मालूम नहीं है CorelDRAW क्या है, ये खास उनके लिए बनाया जा रहा है। और जो एक्सपर्ट है वो भी देखे, कुछ ना कुछ आपको भी सीखने का मौका इसमें जो है वो मिलेगा। इसे मैं कर लेता हूँ डिलीट। इसे डिलीट करने के बाद इसे कर लूँगा कंट्रोल जी। कंट्रोल जी का मतलब ग्रुप, कंट्रोल यू यानी अनग्रुप जो है वो हो जाएगा। तो यहाँ से हमें इसे पूरा सेलेक्ट कर लूँगा। इस तरीके से सेलेक्ट करने के बाद शॉर्टकट की है कंट्रोल जी, वो हो गया ग्रुप। इस तरह से मैं सेलेक्ट कर लूँगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अनग्रुप ऑल, तो ये अलग अलग हो गया। तो अब मुझे क्या करना है, कंट्रोल जेड यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे से भी मैं अंडू आ सकता हूँ। यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ कंट्रोल, सॉरी यहाँ पे सेलेक्ट करके सेलेक्ट ऑल करके मैं कर लेता हूँ ग्रुप, ये हो गया ग्रुप और मैं इसे यहाँ पे लाके रख लेता हूँ। दोस्तों अब ये पेज जो है बराबर करना है, बराबर फिट लाना है तो टू फीट कर दूंगा तो टू फीट आ जाएगा। टू पेज चाहिए तो टू पेज आ जाएगा। फॉर एग्जांपल ये पेज मेरे से हिल जाता है या फॉर एग्जांपल ये इधर हो जाता है या कोई मिस्टेक हो जाती है तो या कैसा भी आपको मिस्टेक हो जाती है, आप अपनी शॉर्टकट की शिफ्ट दबा के एफ फोर दबाएंगे तो आपके सामने जो पेज है वो आ जाएगा। लेकिन अभी मसला क्या है, आपको ये पी ए उठा के यहाँ पे आपको ला के रखना होगा। तो यह मैं क्या करूँगा, टू पेज सॉरी मैं इसे क्या किया, टू फीट जो आपने बनाया था वो बराबर फिट बनकर यहाँ पे पूरा जूम होकर आ जाएगा। अगर टू पेज करेंगे तो ये जो पूरा पीछे का पेज है वो पेज जो है वो आपको आ जाएगा। ठीक है, टू सेलेक्टेड, अब जो मैंने सेलेक्टेड किया तो वो भी आ जाएगा। फॉर एग्जांपल इसको मैंने सेलेक्ट किया तो ये टू सेलेक्टेड ये भी आ गया। फॉर एग्जांपल अभी देखो ये जो है मैंने इसे कर लिया है अनग्रुप ऑल, अब इसको सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैंने क्लिक किया टू सेलेक्टेड, देखो सिर्फ स्टार प्लस आ गया। ठीक है, तो टू फिट कर लेते हैं, बाहर क्लिक करेंगे टू पेज करेंगे तो टू टू पेज आ जाएगा। तो दोस्तों बहुत इजी चीज़ है, आपको खुद से जो है वो डिज़ाइन करना है। आगे चलकर हम विजिटिंग कार्ड, पैम्पलेट वगैरह इस तरीके से देखेंगे। देखने के बाद मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका ऐसा बताऊंगा कि आप पाँच पाँच दस दस मिनट में जो है विजिटिंग कार्ड एक से एक डिज़ाइन करेंगे। मैं नेट से किस तरीके से डाउनलोड करते, कहाँ से कैसा डाउनलोड करते, सारी चीज़ सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा, ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का। दोस्तों अभी यहाँ पे मैं आता हूँ फॉर एग्जांपल एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट में आने के बाद यहाँ पे क्लिक कर लूँगा एक्सपोर्ट। यहाँ पे आप ऑप्शन आता है आपको पीडीएफ का, जेपीजी का, सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको जो है वो देखने को मिलते हैं। अगर यहाँ पर आपको पीडीएफ में चाहिए तो आप इस पर एक्सपोर्ट करके पीडीएफ पे भी क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये नीचे देखो ये पेज वन दिया है, इस पर राइट क्लिक करूँगा, इंसर्ट पेज आफ्टर पे क्लिक करूँगा तो एक पेज और एक एक आ गया। इस डिज़ाइन को मैं यहाँ से ले लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से। कॉपी करने के बाद यहाँ पे कर लेता हूँ मैं पेस्ट। पेस्ट करने के बाद अब ये डिज़ाइन को रखूँगा थोड़ा सा बाहर और ये जो है डिज़ाइन यहाँ पे रखूँगा अंदर। अब यहाँ से मैं कर लूँगा यहाँ पर एक्सपोर्ट, यहाँ पे डेस्कटॉप पे आऊँगा, कोरल वन कर लूँगा मैं, कोरल वन। अब ये डेस्कटॉप पे मैं कर देता हूँ एक्सपोर्ट। अब आपको पता चल जाएगा क्या दोस्तों देखो मैंने जो चीज़ अंदर रखा हूँ, ये जो चीज़ बॉक्स के अंदर रहती है वही पीडीएफ में जो है बाहर एक्सपोर्ट होती है, और जो चीज़ बाहर हो जाती है, फॉर एग्जांपल ये चीज़ आधी बाहर हो चुकी है तो ये यहाँ से जो है वो पीडीएफ में कट कर बाहर आएगी, जो इस लाइन के अंदर है वही चीज़ जो है आपको पीडीएफ में बनकर आएगी। तो यहाँ हाँ तो दोस्तों हम अभी इसे कर लेते हैं ओपन, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद गूगल क्रोम पे मैं कर लूँगा इसे ओपन। देखो दोस्तों जो चीज़ ये बॉक्स के अंदर थी तो ये बराबर जो है वो आ गई, लेकिन मैंने जो चीज़ बॉक्स के बाहर रखा था वो बाहर यहाँ पे कट गई। तो पीडीएफ में आपका जो है वो इस, इस तरीके से नुकसान होगा। ध्यान रखना कोई भी चीज़ आप गड़बड़ी ना करें। ये मेरा पेज वन है, ये मेरा पेज टू है, तो यकीनन आपको पेज वन भी समझ में आ गया वो किस तरीके से आप दस पेज भी ले सकते हैं, बीस पेज भी ले सकते हैं, जितना आपको इसमें यूज़ करना है आप वो यूज़ और उसका इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर चलता हूँ CorelDRAW में। ठीक है, अब CorelDRAW में आने के बाद जैसा कि मैंने इसे सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद इसे कर दिया डिलीट। दोस्तों यहाँ पे मैं कर दूंगा डबल क्लिक तो बॉर्डर आ जाएगा। अब मुझे यहाँ पे बॉर्डर ला के बनाने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पे सिंपल सब शॉर्टकट करूँगा, आप इस पर डबल क्लिक करूँगा तो ये आ जाएगा। इसकी शॉर्टकट की है एफ सिक्स। अगर मैं फॉर एग्जांपल अभी मैं पिक टूल सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे F6 दबाता हूँ तो F6 जो है वो दबाने के बाद ये डायरेक्टली मेरे को रेक्टेंगल बन के आ जाएगा। तो शॉर्टकट की का भी आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो है आपको टेक्स्ट और टेबल बनाने के लिए जो है काम आता है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारी चीज़ ना आपको समझ में आ जाएगी धीरे धीरे। तो दोस्तों एक मसला है, मैं वो आपको बताना चाह रहा हूँ कि दोस्तों Technical कुछ इशू की वजह से हमारा जो लेक्चर था वो 19, 20 और 21 को जो है वो 3 से 4 बजे चलने वाला था, लेकिन कुछ Technical इशू, कुछ प्रॉब्लम की वजह से इसे जो है 19 को जो है ये आपको ये सामने वीडियो है, लेकिन 20 और 21 का जो वीडियो था इसे हम बाद में ले गए। जैसा कि दो दिन के लिए हम इसे गैप करते हैं, दो दिन के लिए हम ब्रेक करते हैं। तो ये जो 20 और 21 का जो लेक्चर था वो होगा 22 और 23 को जो है वो लेक्चर होगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको, जैसा क्या आ, मेरा लेक्चर था 19, 20 और 21 को था, तो 19 को जो है ये लेक्चर आपके सामने मौजूद है, लेकिन जो 20 और 21 को लेक्चर होने वाला था तो ये दो दिन जो है 20 21 जो है वो छुट्टी रहेगी, वो क्लोज रहेगा कुछ Technical इशू की वजह से। और ये जो है 22 और 23 को जो है फ्राइडे और सैटरडे जो है वो लेक्चर आपको लिया जाएगा। दोस्तों टेंशन मत लेना, आगे मैं आपको ऐसी ऐसी ग्राफिक, ऐसे ऐसे शॉर्टकट्स बताऊंगा। ये बेसिक में ही आप बहुत कुछ चीज़ सीख जाएंगे और जो सर्टिफिकेट वो आपको यकीनन काम आएगी और जो क्वेश्चन आंसर होगी वो इतने हार्ड नहीं होंगे। ये आठवीं नौवीं दसवीं के बच्चे भी जो है वो आराम से जो है वो इसमें स्कोर कर सकते हैं। कोई टेंशन नहीं लेने का, कोई भी प्रॉब्लम हो मेरा नंबर आपको दिया हुआ है।